गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का सब्जेक्ट है हिंदी। इसमें हम चैप्टर नंबर एट सर्वनाम पढ़ेंगे। चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए और समझिए। अब सर्वनाम क्या होता है? हमने क्या पढ़ी है? अभी इससे पहले संज्ञा पढ़ी है। संज्ञा क्या होती है? नाम, स्थान और पशु, पक्षी और वस्तु के नाम को संज्ञा कहते हैं, ठीक है? अभी हम पढ़ेंगे सर्वनाम। जितने भी हमने संज्ञा में नाम, जैसे पर्सन, व्यक्ति होते हैं या फिर जितने भी स्थान होते हैं, वस्तुएँ होती हैं, पशु पक्षी होते हैं, ठीक है? उनके बारे में पढ़ा है, उसी को संज्ञा कहा गया है। अब जो उनके नाम है, उनकी जगह हम जिस चीज़ को यूज़ करते हैं, जिस चीज़ का उपयोग करते हैं नाम के स्थान पे या स्थान के स्थान पे या पशु के स्थान पे, उसको कहते हैं सर्वनाम, ठीक है? तो सर्वनाम के सबसे पहले हम परिभाषा पढ़ेंगे। जिन शब्दों को संज्ञा के स्थान पर प्रयोग में लाया जाता है, संज्ञा का, संज्ञा के स्थान पर, संज्ञा के स्थान से क्या मतलब है? जैसे संज्ञा के स्थान से संज्ञा में कौन क्या होता है? ना, व्यक्ति लोग होते हैं, स्थान होते हैं और जानवर होते हैं और वस्तुएँ होती है। इनके स्थान पे प्रयोग होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं, ठीक है? मान लीजिए मैं आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ। जैसे रमेश अच्छा लड़का है तो यहाँ पर रमेश है, वो क्या हो गया? व्यक्ति हो गया, पर्सन हो गया, यानी कि वो हो गया संज्ञा। अब इसके स्थान पे, इसके नाम के स्थान पर हम जो चीज़ यूज़ करेंगे, हम मैं, वह वह, उसका, उन्हें, यह, ये, इन्हें, इन, इनका यूज़ करेंगे। नाम और स्थान की जगह हम इन चीज़ों का यूज़ करेंगे। किन किन चीज़ों का? जैसे वह, वे, यह, ये, इन्हें, इन्होंने, उसने, उन्होंने, तू, तुम, आप, मैं, हम, हमारा। मतलब इन नाम और स्थान और जानवर और वस्तुओं की जगह पे हम इन चीज़ों का यूज़ करेंगे। नाम नहीं लिखेंगे, स्थान नहीं लिखेंगे, हम उनकी जगह इनका यूज़ करेंगे। अब वो यूज़ कैसे करेंगे हम? जैसे मान लो रमेश अच्छा लड़का है, कोई लड़का किसी लड़के को बता रहा है कि रमेश अच्छा लड़का है, तो इसकी जगह जब हम इस, ये तो हो गई संज्ञा का वाक्य बन गया, संज्ञा का, ठीक है। अभी हमें इसे सर्वनाम का वाक्य बनाना है, तो हम क्या लिखेंगे? रमेश की जगह वह अच्छा लड़का है, वह समय पर उठता है। तो वह क्या हो गया? जो वह आया है ना, वही सर्वनाम है, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। अब जैसे मो, मोहित और रोहित मित्र हैं, मोहित और रोहित खेल रहे हैं, तो मोहित और रोहित ये क्या हो गया? पूरा पर्सन हो गया, यानी कि व्यक्ति हो गए। तो ये क्या सेंटेंस बन गया हमारा? हमारा ये संज्ञा का सेंटेंस बन गया, संज्ञा का, ठीक है। अभी क्योंकि इसमें मोहित और रोहित नाम आ रहे हैं, और नाम क्या होते हैं? पर्सन्स के नाम होते हैं, तो हमें इनकी जगह सर्वनाम का यूज़ करना है। तो मोहित और रोहित की जगह वे मित्र हैं, वे दोनों मित्र हैं। तो इसमें क्या हो गया? वे दोनों मित्र, तो वे क्या हो गया? सर्वनाम हो गया। वे दोनों खेल रहे हैं, ये होता है, ठीक है। ये इस तरीके से मतलब संज्ञा की जगह हम सर्वनाम का यूज़ करें। और सर्व संज्ञा क्या होती है? पर्सन, प्लेसेस, एनिमल्स, थिंग, यानी कि व्यक्ति, स्थान, जानवर या वस्तुएँ, इनकी जगह अगर हम इनके नाम की जगह हम ये इन सब का यूज़ करेंगे, ठीक है। अब है सर्वनाम के निम्नलिखित छह भेद हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक और निजवाचक सर्वनाम। ये छह सर्वनाम होते हैं। इनको हम आगे की क्लास में डिटेल में पढ़ेंगे, अभी हम इतना ही पढ़ेंगे। इसके अकॉर्डिंग जो Worksheet है वो कॉपी में करनी है आपको। कैसे करनी है? सर्वनाम किसे कहते हैं? तो आप क्या लिखेंगे? जिन शब्दों को संज्ञा के स्थान पर प्रयोग में लाया जाता है वे सर्वनाम कहलाते हैं, ठीक है। आपको ये वाली डेफिनेशन लिखनी है। कहाँ पर लिखनी है? यहाँ पर। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, नाम लिखिए। तो आप लिखेंगे सर्वनाम के छह भेद होते हैं। तो आपको पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक और निजवाचक, ये छह के नाम लिखने हैं। अभी क्वेश्चन नंबर सेकंड है, नीचे पहले वाक्य में संज्ञा का प्रयोग किया गया है। इसमें संज्ञा के प्रयोग कैसे किया गया है? क्योंकि यहाँ पे जो नाम आ रहा है तो नाम पर्सन का नाम होता है, किसी पर्सन का यानी व्यक्ति का नाम होता है, तो इसलिए संज्ञा का वाक्य बन गया। अभी हमें इसको सर्वनाम का वाक्य बनाना है। संज्ञा से संज्ञा का वाक्य बन गया, अब इसे हमें सर्वनाम का वाक्य बनाना है। तो हम राधा की जगह क्या लिखेंगे? राधा नाच रही है, वह अच्छा नाचती है। यह मोहन का घर है, ठीक है। तो यह क्या हो गया? सर्वनाम। अब इसमें हमको सर्वनाम का यूज करना है। सर्वनाम मैंने आपको क्या क्या बताया कि वह, वे, आप इनमें से कोई जो भी सूट करता है वाक्य पे वही यूज कर सकते हैं। तो जैसे यह मोहन का घर है, ठीक है, उसका घर बहुत बड़ा है, तो यहाँ पर उसका लिख देंगे हम। उसका क्या हो गया? सर्वनाम आ गया। रजनी और राधा सहेलियां हैं, अब क्या आएगा? रजनी और राधा मतलब दो हो गई, तो रजनी और राधा ये तो संज्ञा का वो बन गया वाक्य। अब हमें सर्वनाम का बनाना है, तो वो वे बाग में खेल रही हैं। रजत के पिता एक डॉक्टर है, उसकी माता एक अध्यापिका है। जो मैंने यहाँ उसकी लिखा है वो सर्वनाम हो गया, ठीक है।
तो इस तरीके से संज्ञा को सर्वनाम में चेंज करते हैं। अब मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री दिया है, नीचे दिए गए सर्वनाम शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो आपको वाक्य बनाने हैं। तो ये क्या, ये मैं से आपको वाक्य बनाना है तो आप क्या बनाएँगे? आप अपने आप बनाएँगे। आप, आपसे वाक्य बनाना है, आप यहाँ खड़े हो। आप यहाँ खड़े क्यों हो? ये वाक्य बन गया जैसे। ठीक है, कुछ से वाक्य बनाना है, कुछ उन्होंने उन्होंने मुझे तोहफा दिया। ठीक है तो ये इस तरीके से आपको इनके जितने भी वर्ड्स लिखे हैं मैंने ये शब्द उनसे वाक्य बनाने चाहे आप देख के लिखें, चाहे अपने अच्छे से दिमाग से लिखें, आपको ये कंप्लीट करके वाक्य बनाना है जिससे और ऐसा वाक्य बनाना है जिससे कुछ मतलब निकलता है, जैसे उन्होंने मुझे गिफ्ट दिया, तोहफा दिया। अब वे, जैसे ये वे हैं, वे दोनों खेल रही हैं, ठीक है? तो ये वाक्य हो गए। इस तरीके से आपको इनके सबके वाक्य बनाने हैं। अब है क्वेश्चन नंबर फोर, चित्र देखकर सर्वनाम वाक्य बनाओ। तो जैसे चित्र देखकर आपको वाक्य बनाना है तो यहाँ पे दो लड़के क्या कर रही है बातें, तो आपको लिखना है वे बातें कर रही हैं, तो ये वाक्य बन गया। यह लाल रंग का गुलाब है, उसकी झोपड़ी, उसकी झोपड़ी लकड़ी की है, वह नाच रही है। ठीक है, तो मतलब ये जो है ना उसमें उसकी, वह, यह लाल रंग का गुलाब है तो यह है, वे दोनों बातें कर रही हैं तो वे, ये सब सर्वनाम वाक्य होते हैं। तो आपको इस तरीके से ये पूरा कंप्लीट करना है। Okay, thank you.